Hello friends, welcome to your Confunda classes. स्वागत है आपका इस चैनल पे। इस वीडियो में हम ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी खास करके हम लोग इसकी मैपिंग शुरू कर रहे हैं और इसमें जो हमारा पहला वीडियो होगा भारत का जो परिचय होता है, यानी कि जो इसके बेसिक कोर फैक्ट्स हैं उसको हम इसमें देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसमें पहली चीज़ तो ये है कि जो भारत का क्षेत्रफल है वो हम लोग देख लेते हैं। भारत का क्षेत्रफल, भारत का क्षेत्रफल पूरा कितना है? वो है बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ किलोमीटर स्क्वायर। ये देख रहे हैं, ये है भारत का क्षेत्रफल जो कि विश्व का विश्व का दो दशमलव चार परसेंट है। टोटल जो विश्व का जो क्षेत्रफल लेंगे उसका जो ये हिस्सा है वो कितना है? दो दशमलव चार परसेंट है भारत का। ठीक है, तो भारत की जो अवस्थिति है, यानी कि भारत नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है या सदर्न हेमिस्फीयर में है, जीरो इक्वेटर के उत्तर में है या दक्षिण में है। तो सबसे पहली चीज़ जो है वो आप याद रखिए, वो क्या है, भारत कहाँ पर है? उत्तरी गोलार्ध में है। उत्तरी गोलार्ध से मतलब समझिएगा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर से है, और एशिया, एशिया महाद्वीप में है। ठीक, बहुत बेसिक है, बहुत इजी है, बस इसको आप इजीली और कंसंट्रेशन के साथ जो है आप इसको देखते रहिए, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब हम लोग क्या देखेंगे कि भारत का जो सबसे उत्तरतम बिंदु है, उत्तरतम बिंदु का मतलब है कि सबसे उत्तर वाला जो स्थान है वो क्या है, वो है सैंतीस डिग्री छः मिनट। ठीक, उत्तर में है ये ये। और यहाँ पे जो सबसे उत्तरतम हिस्सा है वो क्या है, इंदिरा कॉल। क्या है, इंदिरा कॉल। इंदिरा कॉल है उत्तरतम बिंदु, और ये कहाँ है, जे एंड के में है, जम्मू एंड कश्मीर में। जम्मू एंड कश्मीर समझ लीजिए, जम्मू एंड कश्मीर में है। अब आपने ये देख लिया, उत्तरतम देख लिया। अब हम देखेंगे सबसे पूर्वोत्तर, पूर्वोत्तर देखेंगे। पूर्वोत्तर में क्या है, ये है यहाँ अरुणाचल प्रदेश में एक जगह है जिसका नाम है कीबिथू।
इसका नाम क्या है? किबितू। ये देखिए कहाँ पे है ये? अरुणाचल प्रदेश में। ठीक, अरुणाचल प्रदेश में है ये। और ये जो यहाँ पे डिग्री होता है वो आप देख लीजिए, सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट। ठीक, ये हो गया आपका पूर्वोत्तम बिंदु, यही है पूर्वोत्तम बिंदु है, ये याद रखिएगा। यहाँ पे आपका एक बिंदु हो गया, अब ये हो गया। ठीक है, और आगे देख लेते हैं हम लोग। सबसे जो पश्चिम हिस्सा है भारत का वो क्या है? वो है गौर मोता। ठीक है, और ये यहाँ पर है, गुजरात में है। ठीक, इसका नाम क्या है? गौर मोता। गौर मोता कहाँ है? गुजरात में है। सबसे पश्चिम हिस्सा, ठीक है, वेस्टर्न जो पार्ट है इंडिया का वो ये है। और यहाँ का 68 डिग्री 7 मिनट। ठीक, ये हो गया। अब हम लोग देखेंगे भारत का सबसे दक्षिणतम हिस्सा देखेंगे। ठीक है, आप आई होप कि आपको ये समझ में आ रहा होगा। तो हमारा जो सबसे दक्षिणतम हिस्सा है वो क्या है? वो है हमारा कन्या कन्या कुमारी। ठीक है, ये कहाँ है? तमिलनाडु में है ये। और ये जो है एट डिग्री फोर मिनट, ठीक, आठ डिग्री चार मिनट है। तो ये सबसे दक्षिणतम हो गया। लेकिन अब हमारे लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जो कन्याकुमारी है ये मुख्य भूमि का, मुख्य भूमि का दक्षिणतम भाग है। ठीक, लेकिन भारत का दक्षिणतम भाग नहीं है, क्योंकि भारत जो है मेनलैंड से बाहर भी है। दो उसके जो यूनियन टेरिटरी हैं, एक क्या है, एक है मालदीव। ये आप जो छोटे-छोटे देख रहे हैं डॉट्स, ये देख रहे हैं वो ये लक्षद्वीप, और इसमें ही एक जगह है यहाँ पे, इसको बोलते हैं इंदिरा पॉइंट। इंदिरा पॉइंट ये क्या हो गया, ये सबसे दक्षिणतम हिस्सा हो गया। ठीक है, तो I hope कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। सबसे दक्षिणतम पॉइंट में कंफ्यूजन कभी मत रखिएगा। कन्याकुमारी मुख्य भूमि का, ठीक, मुख्य भूमि का कन्याकुमारी है मेनलैंड का, मेनलैंड में कन्याकुमारी है, लेकिन जो इंदिरा पॉइंट है वो पूरे भारत का, पूरे भारत का दक्षिणतम पॉइंट है। ठीक, अब हम लोग बेसिकली आ जाते हैं अपने, अब हम लोग देखेंगे कि भारत में उत्तर से दक्षिण कितनी लंबाई है और पश्चिम से पूर्व में चौड़ाई कितनी है। तो ये आप देखिए, हमारा इंदिरा कॉल यहाँ पे था, ये देखिए, ठीक, समझ में आ रहा होगा आपको। और ये यहाँ पे हम लोग देखेंगे गौर माता से किबूतू, ठीक, ये देख लिया आपने। अब मैं लिख देता हूँ यहाँ पे इंदिरा कॉल और ये कन्याकुमारी, यहाँ पे क्या है गौर मोता, यहाँ क्या है किबीतू, ठीक। अब देखिए उत्तर से दक्षिण की जो भारत की दूरी है, उत्तर से दक्षिण, वो है बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर। कितनी है? कश्मीर से तमिलनाडु तक, जम्मू एंड कश्मीर से तमिलनाडु तक है बत्तीस सौ चौदह सौ, बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर। और पश्चिम से जो पूर्व में जो दूरी है वो कितनी है? उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर। ठीक है, आप इसको स्क्रीनशॉट भी कर लीजिए, तो आपको क्या होगा, कभी आपको रिवीजन करना हुआ तो वो आपको आसान हो जाएगा समझना। तो ये आपको समझ में आ गया होगा पूरा। अब हम लोग एक चीज़ देख लेते हैं जो हमारे लिए थोड़ा सा इम्पोर्टेंट रहेगा, वो ये कि किस राज्य के किस पड़ोसी देश के साथ भारत कितनी सीमा साझा करता है। ठीक, वो देख लेते हैं हम। तो हम शुरू करेंगे सबसे पहले बड़े राज्य से, वो बड़े पड़ोसी देश से, तो वो है हमारा बांग्लादेश। क्या है? बांग्लादेश। बांग्लादेश बांग्लादेश के साथ भारत कितनी सीमा साझा करता है? तो वो है चार हज़ार छियानवे किलोमीटर। ठीक, चार हज़ार छियानवे किलोमीटर भारत बांग्लादेश के साथ सीमा साझा करता है और सबसे बड़ी यही है। ठीक है, सबसे बड़ा जो है बॉर्डर बांग्लादेश के साथ है। अब दूसरा कौन है? दूसरा है चीन। ठीक है, चीन, यहाँ से ये देखिए चीन, ये जो है ये पूरा चीन का ही है। अभी ये बहुत बेसिक वीडियो है, आप इसको जो है मेरे साथ कंटिन्यू रहिए, आपका जो मैपिंग के जितने भी डाउट्स हैं, ऑब्स्टिकल्स हैं, वो सारे टाइम के साथ क्लियर हो जाएंगे। तो दूसरा कौन है? चीन है, जिसकी कितनी है? चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर। ठीक, चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर के साथ चाइना जो है दूसरा पड़ोसी देश है जो भारत के साथ सबसे ज़्यादा सीमा साझा करता है। अब तीसरा हमारा, तीसरा है पाकिस्तान। ठीक है, ये पाकिस्तान आप देख रहे हैं, ये इधर जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, ये आपका क्रीक होते हुए, गोरी क्रीक होते हुए गुजरात। ठीक, तो हमारा पाकिस्तान के साथ कितनी सीमा है? तैंतीस तेईस किलोमीटर। ठीक, तीसरा सबसे बड़ा सीमा साझा करने वाला देश कौन है? पाकिस्तान है। 1971 से पहले, 1971 का जो वॉर हुआ था इंदिरा गांधी गवर्नमेंट के टाइम में पाकिस्तान से, उस टाइम अगर ईस्टर्न पाकिस्तान यानी कि वर्तमान बांग्लादेश को अगर अलग नहीं किया गया होता तो वर्तमान में पाकिस्तान सबसे बड़ा क्या होता, सीमा साझा करने वाला देश होता, लगभग 7000 किलोमीटर से ज़्यादा होता। अब हम लोग आगे देखते हैं, अगला हमारा कौन सा है? अगला है हमारा नेपाल। ठीक है, आप ये नेपाल देख रहे हैं, ये बफर स्टेट, ठीक है, बफर स्टेट है, बफर स्टेट नेपाल। नेपाल जो है, नेपाल कितना है? नेपाल है सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर। कितना? सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर। अब आगे देखते हैं हम लोग, आगे है हमारा म्यांमार। म्यांमार ये, ये आप देख रहे हैं म्यांमार, ठीक, ये इधर जो है ये म्यांमार है, ये जिसे पहले बर्मा कहा जाता था। 1937 में, ये भारत से अलग हुआ है। 1935 का जो इंडियन गवर्नमेंट एक्ट आया है, जब पॉलिटी आप अपना क्लियर करेंगे, खास करके कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट वाला या संवैधानिक विकास वाला जब आप चैप्टर पढ़ेंगे तो वहाँ पे आएगा आपका बर्मा वाला पॉइंट आएगा। उसमें जो है तो म्यांमार कितनी सीमा साझा करता है भारत के साथ? सोलह सौ तिरासी किलोमीटर। ठीक, नॉर्थ ईस्ट के जो, नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट हैं हमारे, नागालैंड, मिजोरम, मणिपुर और अरुणाचल प्रदेश, इनके साथ सीमा साझा करता है। अब हमारा जो है वो आएगा, अगला जो राज्य है वो है भूटान। ये आप भूटान देख रहे हैं, अरुणाचल प्रदेश, और ये जो चिकन नेक के पास यानी कि असम, और इधर हमारा है बंगाल है। तो भूटान जो सीमा साझा करता है वो कितनी है? वो है छः सौ निन्यानवे किलोमीटर। कितनी है? छः सौ निन्यानवे किलोमीटर। ठीक है, छः सौ निन्यानवे किलोमीटर, एकदम क्रिस्टल क्लियर रखिए। यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, और इसमें फिर कोई छूट नहीं मिलती है कि आप उसको बाद में बेहतर कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। आप इसको जो है स्क्रीनशॉट ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि बीच-बीच में मैं क्या करता हूँ कि क्लियर करते जाता हूँ। तो आगे देखते हैं हम लोग। अब हमारा जो लास्ट जो है वो है अफ़गानिस्तान। ठीक, अब आपको ये लग रहा होगा कि अफ़गानिस्तान कहाँ पे सीमा साझा कर रहा है हमसे, तो बात यह है कि दरअसल जो पाकिस्तान ने जो कब्जा कर रखा है भारत का, जिसे बोलते हैं पीओके बोलते हैं, पीओके जो कि क्या है, भारत का एक अभिन्न अंग है। ठीक, अभिन्न अंग है। ठीक, तो जब भी तो भारत का जो है ये, क्योंकि जियो स्ट्रेटजी स्ट्रेटजिक जो पॉइंट्स है ये इस जगह की बहुत ज़्यादा महत्व है भारत के लिए। तो भारत का ये अभिन्न अंग है, तो भारत की सीमा भी है, भले ही उसे इंटरनेशनली जो है उसको लेजिट लेजिटिमेसी के साथ जो है भारत का नहीं माना जाता है, लेकिन वो भारत का हिस्सा है, भारत का अभिन्न अंग है। और अफ़गानिस्तान जो है 106 किलोमीटर, 106 किलोमीटर की सीमा साझा करता है अफ़गानिस्तान। ठीक है, तो ये सारे हमारे क्लियर हो गए कौन-कौन से पड़ोसी राज्य हैं, पड़ोसी देश हैं और उनकी सीमा क्या है। आगे देख लेते हैं हम लोग, और भी हमारे पड़ोसी देश हैं जो कि देश तो नहीं है लेकिन वो आइलैंड कंट्री हैं। ठीक है, उनकी सीमा डायरेक्ट नहीं लगती है लेकिन सीमा तब भी मान लिया जाता है उसको। तो ये हमारा पहला जो आ जाएगा वो क्या है, वो है श्रीलंका।
ठीक है, ये आप आइलैंड कंट्री देख रहे हैं, श्रीलंका और ये भारत। ठीक है, तो यहाँ पर जो है भारत और इसके बीच में जो है एक सीमा है जिसे बोलते हैं पाक स्ट्रेट, पाक स्ट्रेट। और इस साइड जो है हमारा वो क्या आएगा, यहाँ पे लक्षद्वीप और मालदीव। ठीक है, मालदीव इस साइड आएगा। मालदीव भी एक आइलैंड नेबर कंट्री है हमारी। ये हो गया पूरा। इसमें मैंने ज़्यादातर जो आपके बेसिक्स जो हैं वो कवर कर दिए हैं। हाँ, कुछ चीज़ें बाकी हैं उसको भी हम लोग देख लेते हैं फटाफट, तो कवर हो जाएगा। बेसिक वीडियो है तो इसमें बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, ईजी है। भारत की जो तटीय सीमा है, भारत की जो तटीय सीमा है वो आप देख लीजिए। ये यहाँ से शुरू करिए गुजरात, और ये इस जगह से जब ये ऐसे शुरू होगी, ये महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, और ये इधर तमिलनाडु, आंध्रा, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, और ये सारी मिला के इधर जब आप इसको पूरा देखेंगे तो ये है पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर। ठीक है, पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर जो है भारत की कोस्टल बॉर्डर है या तटीय सीमा है। क्या है? तटीय सीमा है। तटीय सीमा से थोड़ा मतलब समझ लीजिए, समुद्र, समुद्र और मुख्य भूमि के बीच का वो हिस्सा जो दोनों मेनलैंड से भी टच कर रहा है और समुद्र से भी गीला हो रहा है, वो जगह क्या कहलाएगी? वो कोस्ट कहलाएगी, तटीय सीमा कहलाएगी। ठीक, आगे कुछ पॉइंट हैं। भारत के जो लैंड लॉक स्टेट हैं वो पांच हैं। ठीक है, लैंड लॉक्ड स्टेट्स कितने हैं? पांच हैं। तो I hope कि आपको ये सारे बेसिक पॉइंट समझ में आ गए होंगे, तो आपको ये वीडियो भी अच्छी लगी होगी। और जो हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा भारत के राज्य और यूनियन टेरिटरीज़ पे होगा, फिर उनका डेवलपमेंट पे होगा कि वो कब राज्य बने और कैसे बने। तो हमारे साथ जो है कंटिन्यू रहिए और आपकी जो है U, U P P S C की पर्सपेक्टिव से जो ये मैपिंग के वीडियोज़ हैं ये काफ़ी हेल्पफुल होंगे। Thank you, thank you for watching the video.